है यह यह दोस्तो नमस्कार पैना गराम राम स्वागत आपका एक और नए दिन और एक और नए ब्लोक में सामके पच्चुके हैं लगबग साड़े चार और अभी मैं हूँ अपने रशोई में और आप सोचते हूंगे मैं रशोई में क्या कर रहा हूं साड़े चार बजे तो तो कल ही उनका स्राद होता है कल नौमी का स्राद है तो कल ही उनका स्राद है तो आज मेरा अभीग था अभीग यानि एक उपवास टाइप का होता है और दिन शिपने से पहले ना दोकर खुदी खाना बनाकर और गाय को खिलाना पड़ता है सबसे पहले और फिर खुद जिन क्या जाएगा तो आज मेरा भी अभीव था और उपवास था तो मैं भी खाने आने की तयारी कर रहा हूं रसोई में और कई बार बहुत से लोग कमेंड करते हैं कि आप अपने मदर को नहीं दिखाते हो तो मेरी मदर ना दिखने का यही एक रीजन है और बहुत पहले ही आपने उनको खो दिया था बच्वन में ही वो मुझे तो यह कहने में भी बड़ा सा दूख होता है और तगलीब होती है लेकिन यही सच है तो यह सब्जी मेरी कट चुकी है और सब्जी बना रहा हूं मैं तुराई और अलू की तो यह तुराई मारी घर की यह देशी तुर जो भी चाउलों का मान है और अब दूल चुके हैं चाउल तो अब रख देते हैं इसको गैस पर यह चला दिया गैस पर और इसके उपर रख देते हैं ढकन तो इसमें बनाते हैं सब्जी इसको भी आउन कर देते हैं इसमें पानी है तो बस्तों होतते हैं तो आवाज oralis पर पंसाद करहीं हैppen तो कड़ाए ओ छुकी है गरम को जुए फिसमें दालते हैं टेल आब उनीक है डाल देने थोड़ा साबु जीरा ये डाल दिया साबू जीरा जीरा बुन चुका है तो आप सब जीर आल देते हैं कटी हुई ये रहा धनिया पाउडर ये जीरा पाउडर और ये रही हबली और ये रहा नमक मिला लेते हैं बढ़िया से ये उच्छे गए सारे मसाले मिक्स तो थोड़ी देर इसको ऐसे घुमाते रते हैं तांकि मसाले थोड़ा पक जाई और चावल भी उमले लग गए अब डाल देते हैं पानी तुम भी खाऊगे? ये सब्जी दो साम के लिए भी हो जाएगी ना थोड़ी तरीदार बनानी पड़ेगी तो अब रख देते हैं धकन इसको देते हैं पकने तो एक बार और गुमा देते हैं तो चलते हैं केले का पत्ता काटकर लाते हैं तो अब दिन भी छोटय छोटय होले लग गई जैसे जैसे समय बीथा आ रहा दिन छोटय छोटय होते कि अब धो लेता है इनको पत्तों को थाली में रख देते हैं और फिर ललु को भी देदीगे थोड़ा सा क्योंकि वह भी देखेगा तो उसको भी थोड़ा देदेंगे हैं तो दोस्तों हमने अपनी मदर को पापी छोटे उमर में खो दिया था मैं लगवग पाँचवा पड़ता था और छोटी बहन तीन-चारवा पड़ती थी और बड़ी बहन की तो फैर साधी होगी थी पहले ही पाढ़ में तो जैसे पाढ़ से हम इधर आए तो यहां आने के लगबग डेढ़ दो साल बाद वो एक्सपायर होगी थी तो बहुत सारे दुख जले ह बहुत हारे दर्द सहे हैं एक मा का चले जाना वह भी बच्वन महीं तो कितना तकलीप और दुखदाएक होता है तो यह आप अच्छी तरह समझ सकते हैं अभी रखा हुआ हुए उनके लिए कलों का सराथ भी है तो यह समय बड़ा दुखदाई होता है बड़ी तकलीप होत हाता है तो उनका उतना ही समय होगा तो वह चले गई लेकिन एक इनसान के लाइफ में मागी कमी हमेशा रहती है क्यूंकि आप दुनिया की अच्छी दुबारा पासकते हैं लेकिन माबाब को दुबारा नहीं पा सकते तो बहुत कश्च दायक और दुख दायक होता है यह स्विकार करना कि यह हमारे साथ नहीं है लेकिन मानना पड़ता है तो यह भी नगबख पकी चुकी है क्योंकि इसमें आलो तो जल्दी पक जाते हैं और जो तुरही थी हो भी मुलाइमी थी तो यह भी लगबख पक चुकी है तो तैयार हो चुका है मेरा बोजन तो अब सबसे पहले फटा पट पहले लख्षीमी को देते हैं यह मैंने केले के पत्ते में रख दिया है बोजन लक्षीमी के लिए और फोड़ा सा लल्लू के भी लख दिया है साथ में क्योंकि दोनों साथ में ही रहते हूं अब उसको देंगे उसको नहीं देंगे तो यह अच्छा नहीं लगता है तो उसको भी देलिंगे साथ में वह सूरद देपता भी देख सकते हैं भी ढलने वाले कुछ देर बाद लगबग आदे गंटे बाद सूरद अस्त हो जाएगा तो इससे ही पहले इसको खिलाना होता है और खुद भी खाना होता है एल्लू लाया हो लाया हो लाया हो लुको आराम से आराम से आराम से खाना गाय को गगरास देकर आ गया मैं और अब मैं खुद भी बोजन कर लेता हूं तो मैं अभी बोजन करूंगा और इसके बाद जब कल पंडीजी आएंगे सराथ करेंगे और उसके बाद ही मैं बोजन करूंगा तो अभी फटापट से कर लेते हैं भोजन तो हो चुगा है मेरा भोजन और सुरत देवता भी थोड़ी तेर मां अस्ती ही होने वाले हैं लेकिन फिलाल तो अभी अस्ती नहीं हुए है और आज हल्के फुल के बादल भी आ रहे हैं थोड़ी सी उमस भी है तो ब्लोग मनाने का मन तो नहीं हो रहा था क्योंकि इस समय काफी तकलीफ सी होती है काफी दुख सा होता है कि जो मां हमारे साथ होनी चाहिए उसके लिए हम ये सब कर रहे हैं लेकिन यही कड़वा सत्य है क्योंकि आज जो भी आप हमारा घर देखते हैं सब कुछ जो भी चारू तरफ खेत खल्यान देख रहे है तो सब उसी के बदोलत है क्योंकि वो ही हमें यहां लेकर आई थी पिताजी को तो इतना मालूम भी नहीं था कि कहां घर बनाना है कहां जमी लेनी कहां क्या करना है तो मेरी मम्मी ने इस सब कुछ इदर उदर करके तो हमें यहां लाई नहीं तो हम भी पहाड़ों में कहीं धक्के खारे होते और पहाड़ में हमारा गर ऐसी जगह था ना सडक ना पानी और बहुत दूर-दूर मार्केट था तो कुछ भी काम पढ़ता था तो मौनी आना पढ़ता था और सुपय से साम हो जाती थी तो अमारे उदर के एगात परिवार इदर आ गए थे तो मेरी मम्मी ने भी पहले सोचा मौनी में लेते हैं और फिर पलान बना कि यहीं ले लेते हैं हम तो किताजी तो आर्मी में थे तो उसने इधर-उदर करके जैसे तैसे इधर जमी ली और फिर हमको इधर लेकर आई जैसे तैसे करके उसने पहले मिट्री की जोबड़ी बनाई हमने और उसी में रहे कुछ साल लेकिन यहां आने के लगबग देड़ दो साल बाद उसकी तब्यत खराब हुई और फिर एक दिन वो चल बसी तो हम काफी चोटे-चोटे थे हमें अकल भी नहीं थी तो उसके बाद हमने काफी कुछ साह, काफी कुछ देखा, काफी कुछ अनुभव किया और अभी हमेशा उसकी कमी रती है लाइफ में उसने अपनी लाइफ में काफी कश्ट सहे, काफी दर्द सहे, काफी दुख सहे और अभी जब उपर वाली किरपाचे सब कुछ ठीक ठाक हो गया है तो अ वो देख रही होगी और ऐसा लगता है कि वो हमारे आसपास ही है तो दोस्तों ये थी थोड़ा सा इमोशनल हो जाता हूं में क्योंकि मामा ही होती है तो हमने तो काफी छोटे उमर में उसको खो दिया तो अब मुझे भी जाना है काफी ब्लॉग इमोशनल हो जा रहा है मुझे अब भी जाना है चक्की मोड अभी कुछ सामा लेकर आना है कल रात के लिए तो आज का ब्लोग यहीं पर इंड कर देते हैं मिलेंगे एक और नए ब्लोग में तो तब तक के लिए बाई बाई